हाय दोस्तों, अरे लेटेस्ट खबर ये है कि मतलब शायद आपने भी ये वीडियोस यूट्यूब पे वगैरह देखे होंगे, Anupam Kher और Prem Chopra ने भी Gadar 2 की बहुत तारीफ़ की है। जब यार बड़े लोगों से तारीफ़ें मिलती है तो भाई मतलब ऑब्वियसली यार एक इमोशनल मोमेंट रहती है। शायद जो मैंने सुना है अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स, जब धर्मेंद्र जी ने भी जब ये सारे प्रेज सुने तो उनकी भी आंखों से आंसू आए। जब Prem Chopra और Anupam Kher जी ने जब फिल्म की तारीफ़ की तो अच्छा लगता है। आई I mean mean, और देखो public reactions, public is power. पहले तो भाई मीडिया, ये बड़े बड़े यूट्यूबर्स, ये बड़े चुप थे, कुछ नहीं बोल रहे थे, लेकिन जब भाई इन पे उल्टा सब कुछ पड़ गया ना, इन्होंने माफ़ी मांगी, आंटी ने चार चार थंबनेल एक ही दिन में बदल दिए, वो एक प्रेशर महसूस हुआ ना बाद में। मेरा ये कहना है भाई कि क्या है ना, आपका ओपिनियन रहता है ना वो आपका रहना चाहिए, ना कि पब्लिक अगर बोले कि भाई माफ़ी मांगो तो मांगो, क्यों मांगनी है नहीं। अगर आपको नहीं पसंद आई कोई फिल्म, शायद, हालांकि ऐसा लग रहा था कि ये तो पैसों के लिए किया जा रहा है सब कुछ, वरना अगर, क्योंकि अगर इतना माफ़ी वाफ़ी नहीं मांगते ना फिर लोग, सीधी बात है भाई, सीधे रहो कि नहीं मांगनी माफ़ी भाई, मैं मेरा ओपिनियन दूंगा, नहीं आई तो नहीं आई पसंद। पर ये दिख जाता है कि ये ड-, जो डबल स्टैंडर्ड है। और जब वो मीडिया क्रिटिक्स के अच्छे रिएक्शंस, पब्लिक का वो पागल जैसा सपोर्ट, अब पब्लिक की बाद में जो गालियाँ <laughs> मिली होगी, तो अचानक चेंज होना, नो बॉस, ये ऐसा डबल स्टैंडर्ड करके क्या एक्चुअली ये लोग क्यों करते हैं ऐसा, क्योंकि इनको पता है वैसे ही व्यूज़ आएंगे। ये एक निंजा टेक्निक रहती है कि पहले मूवी को बहुत गाली दो और बाद में माफ़ी मांग लो। इससे क्या होता है कि अरे अरे चलो सुधर गए, हाँ अच्छा हो गया, वापस लोग देखने लगते हैं वीडियो। ये अच्छा दिमाग लगाते हैं। पॉलिटिशियंस से ज़्यादा अगर यूट्यूबर अगर पॉलिटिक्स में निकल लेना भाई, पॉलिटिशियंस को का टाटा बाय बाय हो जाएगा मेरे भाई। इनके पास जो दिमाग है ना <laughs> वो ये लोकसभा वोकसभा वालों के भी पास नहीं है भाई। इनको भाई, इन लोगों ने, पॉलिटिक्स वालों ने इनको एक क्या बोलते हैं, जब इलेक्शन आते हैं ना उससे पहले ये रखना चाहिए अपना असिस्टेंट बोलो या जो भी है, मैनेज, मैनेजमेंट इनको देनी चाहिए। इतना दिमाग रहता है इन लोगों में, लोगों के दिमाग से खेलना। अब आंटी जी ये गदर 3 में सलमान खान को डाल रही है यार, इससे ज़्यादा थंबनेल और क्या चाहिए बेवकूफ़ी का। तीस तीस लाख अगर आपके सब्सक्राइबर है और आप इतना सी बना रही हो। और भाई आंटी पे है, सच बोल रहा हूँ, गदर से पहले इतने वीडियोस नहीं बनते थे, गदर के बाद इसको नए नए यूट्यूबर्स ने तक इसकी लेना शुरू कर दी। एक आंटी थी, नहीं, आंटी नहीं बोल सकते यार, वो बहुत अच्छी थी, मुझे नाम नहीं याद उसका। उसने तो ऐसी ली है ना इस आंटी की कि भाई ये आंटी उसका वीडियो ना देखे वही सही है। पर ये आंटी बड़ी शातिर है, लोगों के वीडियोस पे रिपोर्ट मारती है। हाँ मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, ये आंटी बहुत कमी नहीं बोल सकते आप इसको, बहुत ज़्यादा। इसने कितने तो यूट्यूबर्स के चैनल बंद करवा दिए मालूम है। हालांकि वो इन्होंने भी कुछ ना कुछ ऐसे टाइप का ही बोला होगा कि इसने रिपोर्ट मारा तो ऐसा नहीं कि ये कोई यूट्यूब की बहुत बड़ी है, पर क्या है कि उन्होंने भी कुछ ना कुछ थंबनेल वमनेल या कुछ ना कुछ कांड किया होगा बहुत ज़्यादा, या फिर अंदर वीडियो में बहुत कुछ बोले ही होंगे वो पक्का। यूट्यूब चैनल तो नहीं, लेकिन वीडियोस डिलीट करवाया भाई आंटी ने, और क्लेवर है वो आंटी, तो बची है ऐसे लोगों से।